Hello friends, welcome back to tulip tips for you. Friends, आज आप देख रहे हैं कि मैं मेरे टेरेस garden की क्लीनिंग कर रही हूँ। मेरे पौधों के आसपास देखिए आप, सूखी पत्तियाँ गिरी हुई हैं और कुछ प्लांट्स पर धीरे धीरे पुरानी पत्तियाँ हो जाती है, वो एकदम सूख जाती हैं और येलो कलर की हो जाती हैं। तो उससे प्लांट की सुंदरता ख़राब होती है और आसपास में जो पत्तियाँ झड़ी हुई रहती है उससे भी अपना बगीचा गंदा सा लगता है। तो आज मैं करने वाली हूँ एक ऐसा काम जिससे मेरा garden हरा भरा सुंदर क्लीन तो लगेगा ही, साथ ही साथ इनके लिए मैं खाना भी बनाने वाली हूँ इन्हीं की इन पत्तियों से। जैसा कि आप देख रहे हैं कितनी सारी लीव्स इकट्ठी हो गई है। आसपास बड़े बड़े पेड़ हैं मेरी छत के आसपास, उन पे से भी झड़ करके आ जाती हैं और कुछ इनकी जो पत्तियाँ येलो हो जाती है उनको मैं उतार लेती हूँ और कुछ पत्तियाँ अपने आप गिर जाती हैं। इस तरह से जितनी भी नई पुरानी पत्तियाँ हैं, ख़राब पत्तियाँ हैं, येलो कलर की है, जो बिल्कुल सूख गई है या हल्की फुल्की गिल्ली है, उन सबको मैं कलेक्ट कर रही हूँ। ये देखिए शाम का टाइम है, अंधेरा सा होने वाला है, तो मैं थोड़ा फास्ट कर रही हूँ ये काम। और सारे फूल लगभग बंद हो चुके हैं और मैं क्लीनिंग करने के बाद में आपको इसका अपडेट भी दिखाऊंगी, सुबह का सीन भी दिखाऊंगी किस तरह से मेरी बगिया में फूल खिले रहते हैं। लेकिन अब अंधेरा होने को है इसलिए मैं जल्दी जल्दी से क्लीनिंग कर लेती हूँ। सोच रहे होंगे इतना सारा कचरा, तो ये कचरा दोस्तों एक दिन का नहीं है, ये मैं 15 डेज़ से मेरी रूटीन क्लीनिंग करती हूँ। आफ्टर 15 डेज़ मैं फिर से यही करने वाली हूँ। और इन सब पत्तियों से मैं बनाती हूँ खाद, वो भी बिल्कुल ऑर्गेनिक pure, क्योंकि मार्केट में काफ़ी सारी खाद मिलती हैं। लोग कहते हैं कि इतना झंझट करने की कहाँ ज़रूरत है, मार्केट से लेकर के आ जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स जब हम खुद खाद बनाते हैं घर में तो उनमें अपने हाथ का प्यार भी मिला होता है, तो अपने बगीचा भी खुश रहता है, पेड़ पौधे भी खुश रहते हैं कि हमारी केयर करने वाला कोई है। और यकीन मानिए दोस्तों, जैसे बच्चों को प्यार की ज़रूरत होती है, वैसे ही इन छोटे छोटे नन्हे नन्हे पौधों को भी प्यार की ज़रूरत होती है। देखिए मैं इनमें से जो सूखे हुए जो फूल हैं वो निकाल रही हूँ, सूखी हुई पत्तियाँ हैं वो इस तरीके से निकाल रही हूँ, क्योंकि इनमें बिल्कुल ये नाइट्रोजन रिच सोर्स हैं और हम इनको यूं ही वेस्ट फेंक देते हैं। तो ज़्यादातर जो सिटी में, महानगरों में जो लोग रहते हैं उनको खाद की प्रॉब्लम रहती है। और अगर आप खाद बनाना चाहते हैं तो आप अपने घर से इसी तरह से बगीचे से ये पत्तियाँ कलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपके पास बगीचे में पत्तियाँ नहीं मिले इतनी सारी, तो आपके आसपास कोई garden है या बड़ा पेड़ है, वहाँ से आप पत्तियाँ कलेक्ट कर सकते हैं। बड़े पेड़ों के नीचे काफ़ी सारी सूखी पत्तियाँ मिल जाती हैं। ये बिल्कुल अमृत है अपने पेड़ पौधों के लिए। देखिए पेड़ पौधों से जो चीज़ हम ले रहे हैं, हम उन्हीं को उसकी फॉर्म चेंज करके वापस उन्हीं को फूड के रूप में देंगे। तो इस तरह से मैं अपनी क्लीनिंग करती जा रही हूँ। और ये देखिए अंधेरा होने को है तो थोड़ा सा फास्ट कर लेती हूँ। इधर ये पास में मेरी थूजा है, इसकी भी लीफ थोड़ी सी जली हुई सी लग रही है तो मैं इनकी भी ये लीव्स हटा देती हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि मैं बात कर रही थी, इनकी जो मैं खाद बनाने वाली हूँ, बिना किसी झंझट के बनेगी और बहुत ही आसानी से आप ये काम कर सकते हैं। जब भी आप क्लीनिंग करें, डेली क्लीनिंग करें, आप इन पत्तियों को कलेक्ट कर लें। ये देखिए, अंधेरा सा होने को आया, मैंने सारी पत्तियाँ कलेक्ट कर ली है। और आप कोई भी बिन जो आपके पास वेस्टेज पड़ा रहता है, डिब्बा हो या कोई खाली गमला हो या मटका हो, आप उसमें ये डालते जाएँ। जैसे कि मैं डालती हूँ, मैंने दो बार उसमें डाल दिया है फिफ्टीन रोज़ पहले, यानी कि लगभग एक महीना हो गया मुझे डालते हुए। और अब आज तीसरी बार मैं उसमें ये डालने वाली हूँ। आपको करना ये है, सारी सूखी लीव्स जो हैं, गिल्ली सूखी जो भी है, उनको थोड़े छोटे टुकड़े कर ले, क्योंकि डिकम्पोज होने में बड़े टुकड़ों को टाइम लगता है। अगर आपको फास्ट काम करना है तब आप इनके छोटे छोटे टुकड़े कीजिए और अपने गमले में डालते जाइए। एक बार क्लीनिंग करके उनको अच्छे से प्रेस करके दबा करके डालिए और ऊपर मिट्टी की एक लेयर बना दीजिए। इसी बार इसी तरह से जब आप दोबारा क्लीनिंग करो तो दोबारा उसी तरीके से उसी गमले में जहां आपने डाली है दोबारा आप ये पूरी प्रेस करके, ये देखिए मेरा गमला मैंने दो बार इसमें डाल दिए, लेयर बना दी है मिट्टी की और इनको मैं मॉइस्ट रखती हूँ। अब तीसरी बार आज ये डालने जा रही हूँ पत्तियाँ और ये मेरा गमला फुल भर गया है। इसी तरीके से ये जब गमला फुल हो जाता है तो मैं दूसरा गमला या कोई भी compost बिन जो होता है उसमें कर लेती हूँ। तो इसमें मैंने तीन लेयर बनाई है, तीसरी लेयर बन रही है और इसके ऊपर मैं मिट्टी की एक पतली सी लेयर बना दूँगी। और आपको क्या करना है, इसको रखना है बिल्कुल मॉइस्ट। और अगर आपको फास्ट करना है ये काम तो आप इसमें थोड़ी सी गोबर की खाद, जो ड्राइड कंडे होते हैं वो भी आप टुकड़े करके डाल सकते हैं। और इस तरीके से मैंने इसमें तीन लेयर बनाई है, आप भी पतली पतली तीन या चार लेयर बना सकते हैं। और जब एक डिब्बा भर जाए तो आप दूसरा डिब्बा इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। और आपको रखना है इसको मॉइस्ट। मैंने इसमें पहले से काफ़ी सारा वाटर डाला हुआ है, मैं इसको ढक देती हूँ और आप इसको धूप में कहीं भी रख दें। और आप देखेंगे आफ्टर थ्री मंथ आपको बहुत अच्छी सी प्यारी सी खाद मिलेगी, जो कि आपकी बगिया के फूलों को चार चांद लगाएगी। आप इन फूलों को, इन पत्तियों को, इन्हीं की ये खाद दोगे तो ये बहुत खुश हो जाते हैं और आपकी बगिया जो है बिल्कुल खुशनुमा और रंगीन नज़र आएगी। दोस्तों, आपको भी यही करना है, जब भी आपका एक गमला भर जाए तो आप इसी तरीके से दूसरा compost बिन तैयार कर लीजिए। इस तरीके से आप अल्टरनेट करते जाइए और जो पुरानी, जो दो तीन महीने पुरानी जो खाद होती है वो आप काम में लेते जाइए। बस आपको करना ये है कि आप पत्तियों को थोड़ा छोटा साइज़ में तोड़ करके डालें ताकि जल्दी से खाद बन जाए। मेरे पास बहुत से वेस्टेज इस तरीके के कंटेनर पड़े रहते हैं तो मैं इनको तोड़ती नहीं हूँ, सीधे डाल देती हूँ और जैसे जैसे बनती जाती है वैसे वैसे मैं यूज़ कर लेती हूँ। और अगर आपको फिर भी फास्ट और ज़्यादा बनानी है तो आप इसमें यूरिया की एक चम्मच पानी में घोल करके पानी को से इनको मॉइस्ट कर दें, आपकी खाद बिल्कुल दो महीने में रेडी हो जाएगी। तो दोस्तों, ये है ना आम के आम और गुठलियों के दाम। तो आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।